महिला को लगाया बायोनिक हैंड, पचानवे प्रतिशत काम असली हाथ के समान दोस्तों। स्वीडन की 50 साल की कार्ली केसेला कैरिना को बायोनिक हैंड यानी हाथ लगाया गया है। तीन साल पहले हुई सर्जरी में खास बात यह है कि बायोनिक हाथ हड्डी, मांसपेशियों, तंत्रिकाओं से जुड़ा हुआ है और ब्रेन से मिले संकेतों के आधार पर काम करता है। यह वास्तविक हाथ की तरह ही काम करता है दोस्तों। इसकी मदद से कार्ली अपने 80 प्रतिशत काम कर लेती है। सफलता दर पचानवे प्रतिशत है। छूने की अनुमति भी कृत्रिम हाथ से हो रहा है। छूने की अनुभूति भी, छूने की अनुभूति बिल्कुल सेम वैसे हाथ की तरह है दोस्तों। वह पांचों अंगुलियों को वास्तविक अंगुलियों की तरह घुमा भी सकती है। कार्ले का हाथ कोहनी के नीचे से खेत में काम करने के दौरान हुए हादसे में कट गया था। उसके बाद वह करीब 20 साल तक दिव्यांग रही। अब उनकी यह कमी खत्म हो चुकी है। खाना बनाने से लेकर सामान उठाने तक का काम कर रही। बायोनिक हाथ की मदद से कार्ले खाना बनाने से लेकर वस्तुएँ उठाने, कपड़े या बैग को जिप करने और दरवाजे के हैंडल या स्क्रू को मोड़ने जैसे काम आसानी से कर सक, कर सकती हैं। कार्ली बताती हैं, जब पहली बार उन्हें ये इसे लगाया गया था तब असहनीय दर्द हुआ था। लगता था कि मांसपेशियों को चक्की से पीसा जा रहा हो, लेकिन अब यह दर्द खत्म हो गया है। बायोनिक टेक्नोलॉजी और रिसर्च में क्रांति। साइंस रोबोटिक्स मैग्निक्स में रोबोटिक्स इंजीनियरिंग मैक्स आर्टिज ने कहा है कि तीन साल पहले लगाए कृत्रिम हाथ से कार्ली अब अपने रोजाना के काम कर रही है। आने वाले समय में इससे दिव्यांगता पर जीत हासिल की जा सकेगी।